हेलो फ्रेंड्स, मैं Sushma Kohad, welcome to my channel. Friends, आज मैं आपके लिए एक बहुत ही प्यारा सा स्कार्फ बनाकर लाई हूँ। आज मैं आपको ये स्कार्फ बनाना सिखाऊँगी कि ये कैसे बनाया गया है। फ्रेंड्स, इसे आप गर्ल्स या लेडीज़ किसी के लिए भी बना सकती हैं, किसी भी साइज़ में बना सकती हैं। मैंने ये फुल साइज़ में बनाया है। इसे बनाने में सिर्फ 80 ग्राम ऊन लगी है। ये स्कार्फ हमारा इस तरह से एक पट्टी से शुरू होता है और इस तरह से बनते हुए ये देखिए इसमें पूरे में हमने जाली डाली है और यहाँ इस पट्टी पर आकर ये कंप्लीट हो जाता है। ये जितना देखने में सुंदर है उतना ही बनाने में बहुत आसान है और पहनने में बहुत ही कंफर्टेबल है। आगे इसे मैंने बिल्कुल स्टेप बाय स्टेप बताया है। अगर आप भी इस सुंदर से स्कार्फ को बनाना सीखना चाहती हैं तो वीडियो को एंड तक देखिए। तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। तो ये देखिए फ्रेंड्स, इस स्कार्फ को बनाने के लिए मैंने ये तीन प्लाई वाली ऊन ली है जिसमें ये तीन तार अलग-अलग बनी होती हैं और इसमें मैंने नौ नंबर की सिलाई यूज की है। स्कार्फ को बुनने के लिए यहाँ पर मैंने डाले हैं बारह फंदे। फंदे डालने के बाद सीधी साइड से भी उल्टी और उल्टी साइड से भी उल्टी सिलाइयाँ बुनते हुए मैंने ये दस इंच लंबी पट्टी बना ली है। तो पट्टी की जो लेंथ है आप अपने हिसाब से नौ या दस जितने इंच लंबी बनाना चाहें उतनी बना लीजिए। ये सिर्फ मैंने उल्टी उल्टी सिलाइयों से बनाई है। पट्टी की लेंथ कंप्लीट करने के बाद अब देखिए इसमें हम फंदे बढ़ाएंगे। तो कैसे बढ़ाएंगे ध्यान से देखिएगा। पहले फंदे को इस तरह से उल्टा बुन लेंगे, फिर इसमें इस फंदे के नीचे से ऐसे लूप उठाएंगे और एक फंदा यहाँ पर हम बढ़ा देंगे, फिर इस फंदे को भी बुन लेंगे। फिर से देखिए इस फंदे के नीचे से ऐसे लूप उठाएंगे, एक फंदा हम बढ़ा देंगे और फिर से इस फंदे को बुन लेंगे। अब देखिए फिर से इस फंदे के नीचे से ऐसे लूप उठाएंगे और हम फंदा बढ़ा देंगे और फिर इसे बुन लेंगे। लास्ट का एक फंदा रहने तक बाकी के सभी फंदों में से हम ऐसे ही फंदे बनाएंगे। नीचे से एक लूप उठाएंगे और एक फंदा हम यहाँ पर बुन देंगे और फिर जो फंदा हमारा सिलाई पर है इसे भी बना लेंगे। तो बारह फंदे हमने डाले थे, एक फंदा यहाँ पर नॉर्मल उल्टा बुना है, एक यहाँ पर। दस फंदे में से हम यहाँ पर बढ़ाएंगे तो एक ही सिलाई में हमारे ये बारह से बाईस फंदे हो जाएंगे। तो ऐसे ही देख लीजिए, इसमें आप फंदे बढ़ाती जाइए। तो ये देखिए मैंने लास्ट तक इसमें फंदे बढ़ाए हैं और ये जो हमारा फंदा बच गया इसको हम ऐसे ही उल्टा बुन लेंगे। ये देखिए ये जो फंदे डालने के बाद हमारी सीधी किनारी होती है, ये हमारी सीधी साइड बनेगी, इस पर हमने फंदे बढ़ाए हैं।
उल्टी साइड से इन सभी फंदों को आप उल्टा उल्टा बुन दीजिए। तो एक ही बार में फंदे बढ़ाने से हमारे 12 से ये 22 फंदे हो गए हैं। तो ये देखिए फ्रेंड्स, उल्टी साइड से सभी फंदों को मैंने उल्टा बुन लिया है। अब हम आ गए हैं इसमें सीधी साइड पर। एक बार फिर से हम इसमें फंदे बढ़ाएँगे तो ध्यान से देखिएगा कि कैसे बनाना है। एक और ये दो फंदे आप इस तरह से उल्टे बुन लीजिए। उसके बाद देखिए एक फंदे के नीचे से ऐसे लूप उठाएँगे और एक फंदा हम यहाँ पर बना देंगे, फिर इस फंदे को भी बुन देंगे। फिर से देखिए नेक्स्ट फंदे के नीचे से ऐसे लूप उठाएँगे, एक फंदा बना देंगे, फिर ये जो सिलाई पर फंदा है इसको भी बुन देंगे। लास्ट का एक फंदा रहने तक बाकी के सभी फंदों के हम दो बनाएँगे। तो नीचे से लूप उठाएँगे और उसको बुन देंगे, फिर हम फंदे को बना लेंगे। एक बार फिर से देख लीजिए, इस फंदे के नीचे से ऐसे लूप उठानी है, एक फंदा आप इसमें से बना दीजिए, फिर इस फंदे को भी बुन लीजिए। तो लास्ट का एक फंदा रहने तक मैं ऐसे ही फंदे बना लेती हूँ। तो ये देखिए फ्रेंड्स, यहाँ तक मैंने सभी फंदों के दो दो बनाए हैं और अब ये जो लास्ट का फंदा है इसे हम ऐसे ही बना देंगे। अब उल्टी साइड से हम सभी फंदों को उल्टा उल्टा बुन लेंगे। अब हमारे पास ये 41 यानी 41 फंदे हो गए हैं। तो अब इनको उल्टी साइड से आप ऐसे ही उल्टा बुन लीजिए। तो ये देखिए फ्रेंड्स, उल्टी साइड से मैंने सिलाई को उल्टा उल्टा बुन लिया है। अब हमारे पास ये 41 यानी 41 फंदे हैं। इसमें हम ठीक इसके बीच में अब जाली से फंदे बढ़ाना शुरू करेंगे। दोनों साइड पर इसमें डिजाइन सेट करेंगे। तो ध्यान से देखिए, पहले फंदे को आप उतार भी सकती हैं, बना भी सकती हैं। मैं हमेशा ही उल्टा बुन कर लेती हूँ। तो देखिए, एक, दो, तीन, चार, पाँच और ये छह फंदे इस तरह से हम उल्टे बुन लेंगे। धागे को पीछे लेकर जाएँगे, एक फंदे को हम ऐसे स्लिप करेंगे, इसको बुनेंगे नहीं। फिर धागा अपनी तरफ करेंगे, दो फंदे उल्टे बुन देंगे, एक और ये दो। फिर धागे को पीछे करेंगे और छह फंदे सीधे बनाएँगे। तो ध्यान से देख लीजिए, एक, दो, तीन, चार, पाँच और ये छः। छः फंदे उल्टे बुनने के बाद धागा अपनी तरफ़ करेंगे और ये देखिए यहाँ पर हम दो फंदे उल्टे बनाएँगे, एक और ये दो। फिर हम धागा पीछे करेंगे, एक फंदे को ऐसे स्लिप कर देंगे, फिर से धागा अपनी तरफ़ करेंगे और दो फंदे हम उल्टे बनाएँगे। तो ये देखिए दो, चार, छः फंदे हमने उल्टे बनाए, एक फंदा स्लिप किया तो सात हो गए, फिर दो फंदे हमने उल्टे बनाए तो नौ हो गए, दो, चार और छः फंदे सीधे बनाए तो पंद्रह हो गए, फिर दो फंदे उल्टे बनाए सत्रह हो गए, एक फंदा स्लिप किया अट्ठारह, दो फंदे उल्टे बनाए तो बीस फंदे हमारे ये हो गए हैं। अब धागा अपनी तरफ़ रहे और ये जो इक्कीसवां फंदा है इसको हम यहाँ सीधा बना देंगे तो इसके इधर जाली से एक फंदा बढ़ गया। अब धागा अपनी तरफ़ करेंगे और लपेट कर एक जाली बनाएँगे। जैसे हमने यहाँ पर फंदे से डिजाइन सेट किया सेम इधर करेंगे। तो ये देख लीजिए, दो फंदे हम उल्टे बनाएँगे, धागे को पीछे लेकर जाएँगे, एक फंदा स्लिप करेंगे, फिर धागा अपनी तरफ, दो फंदे उल्टे बुनेंगे, फिर धागा पीछे, छह फंदे सीधे, एक, दो, तीन, चार, पाँच और ये छः। फिर धागा अपनी तरफ करेंगे, दो फंदे हम उल्टे बनाएँगे, फिर धागा पीछे, एक फंदे को स्लिप करेंगे और लास्ट के छह फंदे उल्टे, एक, दो, तीन, चार, पाँच और ये छः। अब उल्टी साइड से सभी फंदों को आप उल्टा बुन दीजिए। उल्टी साइड की सारी सिलाइयाँ इसमें उल्टी ही बनाई जाएँगी। तो धागा अपनी तरफ कीजिए और सिलाई को कंप्लीट कर दीजिए। तो ये देखिए फ्रेंड्स, उल्टी साइड से सभी फंदों को मैंने उल्टा बना लिया है। अब आ जाइए इसकी सीधी साइड पर। सीधी साइड पर देखिए, पहले फंदे को उतारिए या उल्टा बनाइए, मैं हमेशा बुन कर लेती हूँ। तो एक, दो, तीन, चार, पाँच और ये छह फंदे हम उल्टे बुनेंगे। धागे को पीछे लेकर जाएँगे। इस एक फंदे को हम सीधी साइड पर हर बार यहाँ पर स्लिप करेंगे तो एक मोटी सी चैन की तरह ये बनना शुरू हो जाएगा। फिर धागा अपनी तरफ करेंगे, दो फंदे ये उल्टे, फिर धागा पीछे और छह फंदे हम सीधे बनाएँगे जिन पर हम केबल ट्विस्ट करके बनाएँगे। तो अब हमारी ये देखिए केबल की तीसरी सिलाई है जिस पर हम यहाँ पर फंदों को सीधा बुन रहे हैं। तो छह फंदे सीधे हो गए, धागा अपनी तरफ, दो फंदे ये उल्टे, फिर धागा पीछे, इस एक फंदे को हम यहाँ पर भी स्लिप करेंगे, फिर धागा अपनी तरफ लाएंगे, ये दो फंदे उल्टे बुनेंगे। अब ये जो यहाँ पर जाली से हमारे फंदे बढ़ते जाएंगे इनको हम यहाँ सीधा बना लेंगे। तो देखिए एक फंदा ये सीधा आ गया, फिर धागा अपनी तरफ करेंगे, इस ठीक बीच वाले फंदे को हम सीधा बनाएंगे तो इधर जाली आ गई। जाली हमें हर सीधी सिलाई पर इसी फंदे के दोनों साइड पर डालनी होगी। जो फंदे जाली से बढ़ते जाएंगे वो हमारे सीधे बनेंगे। अब धागा अपनी तरफ करेंगे, ये जो जाली से बना हुआ फंदा है इसको हम सीधा बुन देंगे तो इधर भी जाली आ गई। फिर धागा अपनी तरफ, दो फंदे ये उल्टे, धागा पीछे, इस एक फंदे को स्लिप करेंगे, फिर धागा अपनी तरफ, दो फंदे उल्टे, धागा पीछे, छह फंदे सीधे। इनको आप इस तरह से सीधा बनाइए। धागे को ये देखिएगा अपनी तरफ करेंगे, ये दो फंदे हम उल्टे बुन देंगे, फिर धागा पीछे, ये एक फंदा हम ऐसे स्लिप करेंगे। थोड़ा सा बुनने के बाद ये सब फंदे आपको अलग-अलग नज़र आने शुरू हो जाएंगे और लास्ट के छह फंदे हम उल्टे बुन देंगे। उल्टी साइड से पूरी सिलाई को आप उल्टा बुनकर कंप्लीट कर दीजिए। ये हम जो केबल बनाएंगे उसकी चौथी सिलाई यहाँ पर उल्टी साइड से बन रही है, तो इसको मैं कंप्लीट कर देती हूँ। तो ये देखिए फ्रेंड्स, हमारी चार सिलाइयाँ कंप्लीट हो गई हैं। पांचवी सिलाई पर ये जो छह फंदे की हम केबल बनाएंगे इसको हम ट्विस्ट करेंगे। तो ध्यान से देखिएगा, पहले ही हम ये छह फंदे उल्टे बुनेंगे। एक, दो, तीन, चार, पाँच और ये छः। धागे को पीछे लेकर जाएंगे, इस एक फंदे को हम ऐसे स्लिप कर देंगे, फिर धागा अपनी तरफ, ये दो फंदे यहाँ उल्टे बनाएंगे। अब ये जो छह फंदे हमारे सीधे हैं इनको हम ट्विस्ट करेंगे। तो धागा पीछे लेकर जाएंगे, इन तीन फंदों को हम छोड़ देंगे और नेक्स्ट वाले तीन फंदे में हम पहले ऐसे सिलाई डालेंगे, इन तीन को उतारेंगे और बैक साइड की सिलाई पर हम इनको पहले डाल देंगे। सिर्फ फंदों को ट्विस्ट करना है, बुनेंगे हम सीधा ही। तो देखिए तीन हमने पहले सिलाई पर डाल दीजिए, इसको थोड़ा सा ऐसे खींच लीजिए अगर डालने में दिक्कत हो तो। उसके बाद इन तीन फंदों को हम इसके आगे डाल देंगे। अब देखिए ये जो छह फंदे हैं इनको अब हम सीधा बनाएंगे। तो ये देखिए एक, दो, तीन, चार, पाँच और ये छः। इनको आप गिन कर बनाइए क्योंकि ये ट्विस्ट करने पर थोड़े से टाइट हो जाते हैं, दो का एक नहीं होना चाहिए। तो ये छः फंदे हमने ट्विस्ट करके केबल बना दी है। अब धागा अपनी तरफ़ करेंगे, ये दो फंदे हम यहाँ उल्टे बनाएँगे। धागे को पीछे लेकर जाएँगे और इस एक फंदे को हम ऐसे स्लिप कर देंगे। फिर धागा अपनी तरफ़ करेंगे, ये दो फंदे उल्टे। तो यहाँ तक के हमारे ये बीस फंदे होते हैं। धागा पीछे लेकर जाएँगे। अब जो जाली से हमारे फंदे बढ़ रहे हैं, इनको देखिए इस तरह से हम सीधा बनाएँगे। तो ये दो फंदे हमने सीधे बना दिए। फिर धागा अपनी तरफ़ इस ठीक बीच वाले फंदे को हम सीधा बनाएँगे। तो यहाँ तीसरी बार जाली से फंदा बढ़ गया। अब धागा अपनी तरफ़ करेंगे, ये वाले जो दो फंदे हैं इनको हम सीधा बना देंगे। तो इधर भी जाली से फंदा बढ़ गया। अब आगे के बीस फंदे का डिजाइन है, तो ये दो फंदे हम उल्टे बनाएँगे, धागा पीछे एक फंदे को स्लिप कर देंगे, फिर धागा अपनी तरफ, दो फंदे ये उल्टे, फिर धागा पीछे करेंगे और ये जो छह फंदे हैं इन पर हम केबल बनाएँगे। तो देखिए इन दो तीन फंदों को छोड़कर इन तीन फंदों में हम ऐसे सिलाई डालेंगे, इन तीन को उतारेंगे और बैक साइड की सिलाई पर इनको हम यहाँ पहले डाल देंगे। और ये वाले जो हमारे तीन फंदे अब सिलाई पर हैं इनको ऐसे लाएँगे और इनके आगे डाल देंगे। अब इन छह फंदों को हम सीधा बनाएँगे। एक, दो, तीन, चार, पाँच और ये छः। अब धागा अपनी तरफ, ये दो फंदे उल्टे, धागा पीछे, इस एक फंदे को हम स्लिप कर देंगे। धागा अपनी तरफ लाएँगे और लास्ट के छह फंदे हम उल्टे बुन देंगे। तो यहाँ पर हमारी जो केबल बन रही है ये पांचवी सिलाई पर हमने ट्विस्ट की है। अब छठी सिलाई उल्टी साइड से बिल्कुल उल्टी बनेगी। तो धागा अपनी तरफ कीजिए और सिलाई को कंप्लीट कर दीजिए। तो ये देखिए फ्रेंड्स, उल्टी साइड से मैंने सिलाई को बना लिया है। छः सिलाइयों में हमारी ये एक बार केबल ट्विस्ट होती है। इन्हीं छः छः सिलाइयों पर ये केबल हमारी बनती जाएगी। बीच में हमारे हर बार ऐसे ही जाली से फंदे बढ़ेंगे। तो मैं एक बार फिर से आपको यही छः सिलाइयाँ दोबारा बनाकर दिखा रही हूँ, ध्यान से देखिए। ये छः फंदे आपको यहाँ पर उल्टे बुनने हैं। एक, दो, तीन, चार, पाँच और ये छः। धागे को पीछे लेकर जाएँगे, इस फंदे को हर सीधी सिलाई पर हम स्लिप करेंगे। फिर धागा अपनी तरफ, दो फंदे ये उल्टे, धागा पीछे और छह फंदे सीधे। एक, दो, तीन, चार, पाँच और ये छः। फिर धागे को अपनी तरफ़ करेंगे, दो फंदे ये उल्टे बनाएँगे। फिर धागा पीछे एक फंदे को स्लिप करेंगे, फिर धागा अपनी तरफ़ और ये दो फंदे उल्टे। तो यहाँ तक हमारा ये 20 फंदे पर डिजाइन बना है। उसके बाद ये जो हमारे जाली से फंदे बढ़ रहे हैं, इनको हम सीधा बनाएँगे। यहाँ पर हम चौथी बार जाली डाल रहे हैं, धागा अपनी तरफ़ करेंगे, इस बीच वाले फंदे को सीधा बुन देंगे, धागा अपनी तरफ़ करेंगे और ये तीन फंदे अब हम सीधे बना देंगे। धागा अपनी तरफ़, अब आगे के बीस फंदों पर डिजाइन बनेगा। तो ये दो उल्टे, धागा पीछे, एक फंदे को स्लिप करेंगे, फिर से दो फंदे हम उल्टे बनाएँगे, धागा पीछे और ये छह फंदे अब हम सीधे बुन देंगे, जिस पर हमारी केबल बन रही है। केबल जो हम ट्विस्ट करी है, जैसे आपने स्टार्टिंग में फंदे ट्विस्ट किए हैं, अब आगे सेम तरीके से आपको ट्विस्ट करने हैं तो आपकी केबल बहुत अच्छी बनती जाएगी। ये देखिए छह फंदे हमने सीधे बनाए, ये दो फंदे अब उल्टे, धागा पीछे, इस एक फंदे को स्लिप करेंगे और लास्ट के छह फंदों को हम उल्टा बुन लेंगे। तो जो हमारी केबल की सेकंड बार की यहाँ पहली सिलाई बनी है, उल्टी साइड से सभी फंदों को हम उल्टा बुन देंगे। तो ये देखिए उल्टी साइड से मैंने सिलाई को बना लिया है, फिर से आ गए हैं सीधी साइड पर और जो हमारी केबल बन रही है इसकी सेकंड बार पर ये तीसरी सिलाई बन रही है। तो ये छह फंदे हम यहाँ पर उल्टे बुन लेंगे, फिर धागे को पीछे करेंगे, इस एक फंदे को स्लिप करेंगे, फिर धागा अपनी तरफ और ये दो फंदे यहाँ उल्टे, धागा पीछे करेंगे और ये छह फंदे हम सीधे बनाएँगे। एक, दो, तीन, चार, पाँच और ये छः। छः फंदे सीधे बनाने के बाद फिर हम धागा अपनी तरफ करेंगे, दो फंदे उल्टे, धागा पीछे और ये एक फंदा हम स्लिप करेंगे, फिर धागा अपनी तरफ, दो फंदे उल्टे, धागा पीछे और अब ये जो हमारे जाली से फंदे बढ़ रहे हैं, ये देखिए ये चार फंदे यहाँ पर मैंने सीधे बनाए। फिर धागा अपनी तरफ, बीच वाले फंदे को सीधा बुनेंगे तो एक जाली आ गई। धागा अपनी तरफ करके ये चार फंदे हम सीधे बुनेंगे तो इधर भी हमारी एक जाली आ गई। अब आगे के बीस फंदे हैं, तो ये दो उल्टे बनाए, धागा पीछे, एक फंदा हमने स्लिप किया, फिर धागा अपनी तरफ, दो फंदे उल्टे, धागा पीछे और केबल वाले छह फंदे हम सीधे बुन देंगे।
ये देख लीजिए, ये सीधे बनाए, फिर धागा अपनी तरफ़ करके हमने दो उल्टे बुन लिए, फिर धागा पीछे करके एक फंदे को स्लिप करेंगे और लास्ट के छह फंदे उल्टे आएँगे। उल्टी साइड से इसकी जो केबल की चौथी सिलाई है वो पूरी उल्टी बनेगी, तो उसे आप कंप्लीट कर दीजिए। तो ये देखिए, उल्टी साइड से मैंने सिलाई को उल्टा बुन लिया है। अब आज ये सीधी साइड पर और ये जो हम केबल बना रहे हैं इसकी अब हमारी ये पांचवी सिलाई है, इस पर हमें फिर से इस केबल को ट्विस्ट करना है। तो ये छह फंदे स्टार्टिंग के हम उल्टे बनाएँगे, एक, दो, तीन, चार, पाँच और ये छः। धागा पीछे करेंगे और इस एक फंदे को हम स्लिप करेंगे, फिर धागा अपनी तरफ और ये दो फंदे हम यहाँ उल्टे बुन लेंगे। धागे को पीछे छोड़ देंगे और ये जो छह फंदे हैं इनको हम ट्विस्ट करेंगे। तो इन तीन को छोड़ के नेक्स्ट वाले जो तीन हैं इनमें हम ऐसे सिलाई डाल लेंगे। और अब ये जो तीन फंदे हैं इनको हम सिलाई से उतारेंगे और बैक साइड की सिलाई पर इनको हम पहले डाल देंगे। ये वाले जो तीन फंदे हैं इसको लाएँगे और इन तीन के आगे हम डाल देंगे। ये पांचवी सिलाई पर हमें केबल ट्विस्ट करनी है। इन छह फंदों को अब हम सीधा बुन देंगे। एक, दो, तीन, चार, पाँच और ये और ये छः। तो ये देखिए इस तरह से हमारी ये केबल बनती जाएगी। ये छह फंदे हमने फिर से सीधे बुन लिए। अब धागा अपनी तरफ करेंगे और ये दो फंदे उल्टे। अगर आप चाहो तो इस केबल को सातवीं सिलाई पर भी ट्विस्ट कर सकते हैं, इससे ये थोड़ी सी बड़ी बननी शुरू हो जाएगी। मैंने इसे पांचवीं सिलाई पर ट्विस्ट किया है, आप चाहो तो सातवीं पर भी कर सकती हैं, बनेगा बिल्कुल सेम ही। अब ये दो उल्टे बुनने के बाद इस एक फंदे को स्लिप करेंगे, धागा अपनी तरफ, ये दो फंदे हम उल्टे बुन देंगे, धागा पीछे। अब ये देखिए एक, दो, तीन, चार और ये पांच फंदे जो हमारे जाली से बढ़ते जा रहे मैंने सीधे बुन लिए। धागा अपनी तरफ करके इस एक फंदे को हम सीधा बनाएंगे तो जाली से छठा फंदा ये बढ़ गया है। फिर धागा अपनी तरफ करके हम पांच फंदे ये सीधे बुनेंगे, एक, दो, तीन, चार और ये पाँच। फिर धागा अपनी तरफ, दो फंदे ये उल्टे, धागा पीछे, इस एक फंदे को स्लिप कर देंगे, फिर धागा अपनी तरफ, ये दो फंदे उल्टे। अब ये छह फंदे की केबल हम ट्विस्ट करेंगे। तो इन तीन फंदों को छोड़कर इन नेक्स्ट वाले तीन फंदे में हम ऐसे सिलाई डाल लेंगे।
इन तीन को ऐसे पकड़ लेंगे ताकि ये छूटने ना पाए और फिर बैक साइड से इस सिलाई पर हम ऐसे डाल देंगे। इन फंदों को लाएँगे और इनके आगे कर देंगे और फिर इन छह फंदों को हम यहाँ सीधा बुन देंगे। एक, दो, तीन, चार, पाँच और ये छः। फिर धागा अपनी तरफ करेंगे। ये दो फंदे यहाँ उल्टे, धागा पीछे, इस एक फंदे को स्लिप करेंगे और लास्ट के छह फंदे उल्टे आ जाएँगे। और छठी सिलाई जो हमारी केबल की अब आएगी तो देखिए उल्टी साइड पर सभी फंदे हमारे उल्टे हो जाएँगे। तो ये देखिए फ्रेंड्स, दोनों साइड से अब हमारी ये केबल उभर कर आ गई है। यही छः छः सिलाइयों की हमारी ये केबल बनती जाएगी। जो ये एक एक फंदे से देखिए हमने जो स्लिप किए थे, इससे भी आपकी चैन दिखने शुरू हो गई है। बीच में आपने ऐसे ही जाली से फंदे बढ़ाते जाना है। छः बार इसमें हमारी जाली से फंदे बढ़ चुके हैं। इस फंदे के छः इधर बढ़ गए हैं, छः इधर बढ़ गए हैं। तो यही छः छः फन सिलाइयों की ये केबल बुनते जाइएगा। बीच में ऐसे ही सेंटर के फंदे के दोनों साइड फंदे बढ़ाइए। इसमें टोटल मैं 26 से 27 बार इस जाली से फंदे बढ़ाऊंगी और ये केबल हमारी ऐसे ही चलती जाएगी। तो मैं इसमें ऐसे ही केबल बनाते हुए 26 से 27 जालियां डालकर फंदे बढ़ा लेती हूँ, फिर आगे आपको दिखाती हूँ। तो ये देखिए फ्रेंड्स, इसमें मैंने ये यहाँ तक 27 जाली बना ली हैं। 27 बार जाली डालने से इसमें हमारे पास बीच में चौवन फंदे बढ़ गई हैं, 27 इस साइड पे और 27 फंदे इस साइड पे। जब हमने ये केबल और जाली डालना शुरू किया तो यहाँ पर हमारे टोटल 41 फंदे थे, चौवन फंदे जाली से बढ़ गए हैं। तो अब मेरे पास सिलाई पर टोटल 95 फंदे हो गए हैं। यहाँ तक हमने ये 9 बार केबल को ट्विस्ट किया है और यहाँ से ये देखिए दसवीं बार केबल की पहली सिलाई बन रही है, जिसे मैंने यहाँ तक बना लिया है। यहाँ पर हम 28वीं जाली बनाएंगे, लेकिन एक साइड पर जाली से फंदा बढ़ाएंगे, दूसरी साइड पर हम फंदा नहीं बढ़ाएंगे, क्योंकि एक साइड का जो पार्ट होगा वो बैक साइड का होगा जिसमें हम कुछ फंदे ज़्यादा रखेंगे। एक साइड का हम फ्रंट वाला हिस्सा बनाएंगे जिसमें हम कुछ फंदे कम रखेंगे। तो ये यहाँ पर आप ध्यान से देख लीजिएगा, नौ केबल पूरी होने के बाद दसवीं केबल की ये पहली सिलाई है और यहाँ पर हमारी अट्ठाईसवीं जाली बन रही है। तो आप फंदा इस साइड पर बढ़ाकर भी इसे बैक साइड का रख सकती हैं, इस साइड पर भी बढ़ा के बैक साइड का रख सकती हैं, क्योंकि यहाँ तक ये दोनों पार्ट बिल्कुल एक जैसे हैं। तो मैं इस साइड से फंदा बढ़ाऊंगी और जाली को हम ऐसे ही कंटिन्यू रखेंगे।
फंदा हम बढ़ाएँगे तो साथ के साथ उसको घटा भी देंगे। तो ये देखिए, इधर तो हमने फंदा बढ़ाना है, ये अट्ठाईसवीं जाली है। धागा अपनी तरफ़ करके इस फंदे को हम ऐसे सीधा बना देंगे। तो इधर हमारी 28 जाली आ गई, यानी 28 फंदे हो गए हैं। इधर हमारे ये 27 हैं, इनको हम 27 ही रखेंगे, जाली भी डालेंगे। तो देखिए, धागे को हम अपनी तरफ़ कर लेंगे। ये जो जाली वाला फंदा है, इसको हम ऐसे पलट देंगे और बैक साइड से दो फंदे का हम एक फंदा बना देंगे। तो ये देखिए, यहाँ पर हमने जाली से फंदा बढ़ाया, दो का एक करके घटा दिया। यानी इस बीच वाले फंदे के इधर हमारे सत्ताईस फंदे थे, सत्ताईस के सत्ताईस ही रह गए हैं और जाली भी आ गई है। आगे अब ये जो हमारे फंदे सीधे हैं, इनको हम सीधा बुन लेंगे। यहाँ पर देखिएगा, ये दो फंदे उल्टे हैं, इनको उल्टा बुनेंगे। इस वाले फंदे को स्लिप करेंगे, फिर ये दो उल्टे हैं। छह फंदे ये केबल के हैं, दसवीं बार केबल की पहली सिलाई है, जिसमें हमारे छह फंदे सीधे हो जाएँगे। फिर दो उल्टे इस फंदे को स्लिप करेंगे और लास्ट के छह फंदे उल्टे। उल्टी साइड से सिलाई इसकी पूरी उल्टी जाएगी। तो ये देखिए, उल्टी साइड से मैंने सिलाई को बना लिया है। अब आ गई हम सीधी साइड पर। ये छह फंदे उल्टे, ये एक फंदा स्लिप करेंगे, फिर दो उल्टे, छह सीधे, दो उल्टे, एक स्लिप करेंगे, दो उल्टे। फिर ये वाले जो फंदे हैं, इस जाली तक हमारे अब 28 हो चुके हैं, इनको हम सीधा बुन लेंगे। तो मैं इस सिलाई को जाली तक बुन लेती हूँ। तो ये देखिए फ्रेंड्स, इस जाली तक के फंदों को मैंने बना लिया है। इधर हमने 28 फंदे कर लिए हैं। अब धागा अपनी तरफ़ करेंगे और इस फंदे को हम ऐसे सीधा बना देंगे। तो अब जाली से एक फंदा हमारा इधर और बढ़ गया है। तो ये वाले जो फंदे हैं हमारे उनतीस हो गए हैं। अब इधर हमें जाली को कंटिन्यू भी रखना है और फंदे भी नहीं बढ़ाने हैं। तो धागा अपनी तरफ़ करेंगे, इस जाली वाले फंदे को हम पलट देंगे और बैक साइड से दो फंदे का एक फंदा हम बना देंगे। तो देखिए यहाँ पर हमने जो फंदा जाली से बढ़ा दिया वो वापस हमने घटा दिया है। तो वापस से हमारे यहाँ सत्ताईस ही फंदे बच गए हैं। अब डिजाइन के अनुसार अपनी सिलाई को कंप्लीट कर देंगे। फिर उल्टी साइड से सिलाई इसकी पूरी उल्टी जाएगी। तो इधर हमने देखिए दो फंदे ज़्यादा बढ़ा दिए हैं, यानी इधर हमारे सत्ताईस हैं, इधर उनतीस हो गए। हमने इस साइड पर तैंतीस फंदे करने हैं, इधर हमारे ऐसे ही सत्ताईस ही बचेंगे। तो आपने हर बार इधर जाली से फंदा बढ़ाना है, इस फंदे के बाद धागा अपनी तरफ़ करके जाली को पलट के सीधा करना है, बैक साइड से दो का एक कर देना है। तो यहाँ फंदा घटता रहेगा और जाली आपकी कंटिन्यू रहेगी। बाकी ये केबल मैं आपको बनाना सिखा चुकी हूँ, सेम हमने ये केबल बना देनी है। तो अब मैं तैंतीस फंदे होने तक इसको बुन लेती हूँ, फिर मैं आपको ये फंदे इसमें घटाने कैसे हैं, जैसे कि यहाँ पर हमने जाली को भी कंटिन्यू रखना है और ये फंदे भी घटाने, तो वो आपको बताऊँगी। मैं अभी इसमें तैंतीस फंदे यहाँ पर होने तक बुन लेती हूँ। तो ये देखिए फ्रेंड्स, इस साइड पर हमने ये तैंतीस फंदे बना लिए हैं और इस साइड पर हमारे सत्ताईस ही फंदे हैं। जाली को हमने ऐसे ही कंटिन्यू रखा है। अब इसकी जो लेंथ है यहाँ से और यहाँ तक ये साढ़े नौ इंच बनी है। ये देख लीजिए, यहाँ तक हमारी ये पूरी साढ़े नौ इंच लेंथ है। अगर आप इसकी लेंथ थोड़ी सी और ज़्यादा बनाना चाहती हैं तो इस साइड पर आप छत्तीस फंदे बना लीजिए, यहाँ पर आपके सत्ताईस ही फंदे होने चाहिए। उसके बाद फिर हम जो घटाई करेंगे वो बिल्कुल सेम तरीके से हो जाएगी। तो इस साइड पे हमारे तैंतीस हो गए हैं, यहाँ पर हमारे सत्ताईस हैं। ये देखिए, नौ केबल बनाने के बाद दसवीं केबल की जो पहली सिलाई हमने स्टार्ट की थी उस पर इस साइड से फंदे बढ़ाए थे, इस साइड से नहीं बढ़ाए थे। तो अब यहाँ पर हमारी ग्यारह केबल पूरी होकर बारहवीं केबल की पहली सिलाई हमने बुनी है। और अब ये जो इधर हमने छः फंदे एक्स्ट्रा बढ़ाए हैं उनको हम घटाएंगे, जाली हमारी ऐसे ही कंटिन्यू रहेगी। तो ये देखिए कैसे करना है। यहाँ तक हमने ये तीस फंदे बना लिए हैं और ये देखिए एक, दो और ये तीन, इन तीन फंदों में हम इस तरह से लूज करके आगे की साइड से सिलाई डाल लेंगे और इन तीन फंदों का हम एक फंदा बनाएंगे। जब हम तीन का एक करेंगे तो यहाँ पर देखिए दो फंदे हमारे कम हो गए हैं। अब हम धागा अपनी तरफ करेंगे और इस फंदे को हम सीधा बुन देंगे। तो देखिए ये जाली हमारी ऐसे ही कंटिन्यू रहेगी। तीन का एक करने से जो दो फंदे कम हुए थे, एक इधर वापस बढ़ गया है, तो यानी हमने एक बार में अब एक ही फंदा कम किया है। अब इधर हम कोई फंदा नहीं बढ़ाएंगे, सिर्फ जाली को कंटिन्यू रखेंगे। तो धागा अपनी तरफ करेंगे, इस जाली वाले फंदे को हम पलट देंगे और बैक साइड से दो फंदे का हम एक फंदा बना देंगे। तो जो हमने जाली से बढ़ाया वो दो का एक करके घटा दिया, तो यानी यहाँ पर हमारे सत्ताईस फंदे थे, सत्ताईस के सत्ताईस ही हैं और जाली हमारी ऐसे ही बन रही है। अब जो फंदे सीधे हैं उनको सीधा बुनेंगे, जो उल्टे हैं उनको उल्टा बुनेंगे, जिन फंदों को स्लिप करना है उनको स्लिप करेंगे, फिर उल्टी साइड से सिलाई इसकी पूरी उल्टी जाएगी।
तो ये देखिए, उल्टी साइड से मैंने सिलाई को बना लिया है। अब आ गए हम सीधी साइड पर। तो सीधी साइड पर देखिए, जो उल्टे फंदे उनको उल्टा बुन लीजिए, ये एक फंदा स्लिप होगा, दो उल्टे छः सीधे, दो उल्टे, एक फंदा स्लिप करना है, दो उल्टे बुनने हैं। अब ये वाले जो फंदे हैं इसमें देखिए यहाँ पर आपको ये जो सेंटर का फंदा दिखेगा जिसके दोनों साइड हम जाली डाल रहे हैं, इसके इधर यहाँ पर ये तीन फंदे रहने तक बाकी के फंदों को हम बुन लेंगे। तो ये देख लीजिए, मैंने यहाँ तक सिलाई को बना लिया है। ये जो फंदा है जिसके हम दोनों साइड पर जाली बना रहे हैं, इसके इधर हमारे तीन फंदे हैं। इन तीनों को आप पहले थोड़ा सा लूज कीजिए ताकि तीन का एक करने में आसानी हो जाए। फिर आगे की साइड से इन तीन फंदों में सिलाई डाल लेंगे और तीन का एक फंदा बना देंगे। अब देखिए तीन का एक करने से यहाँ पर दो फंदे कम हुए हैं। अब धागा अपनी तरफ करेंगे और इस फंदे को हम वापस बना देंगे। तो देखिए एक जाली से वापस बढ़ गया, यानी यहाँ पर हमारा एक ही फंदा कम हुआ है। छह फंदे हमने ये बढ़ाए हैं, छह ही फंदे इसी तरीके से हमें यहाँ पर घटाने हैं। जब छह फंदे इस तरह से यहाँ पर कम हो जाएंगे तो सत्ताईस फंदे जो इधर हैं वही सत्ताईस आपके इधर बच जाएंगे। और इधर के लिए धागा अपनी तरफ करके इस जाली वाले फंदे को पलट देंगे और बैक साइड से दो का एक कर देंगे। जो जाली से बढ़ाया वो दो का एक करके घटा दिया। तो यहाँ पर ये हमारे सत्ताईस ही फंदे चल रहे हैं। तो दो बार मैंने फंदे आपको घटा कर दिखाए हैं, चार बार और सेम तरीके से आप यहाँ पर फंदे घटाइए, जाली आपकी ऐसे ही कंटिन्यू चलेगी। दोनों तरफ आपके सत्ताईस सत्ताईस फंदे जब बच जाएंगे तब हम दोनों तरफ से इसमें घटाना शुरू करेंगे और जाली को कंटिन्यू रखेंगे। जैसे हमने ये बढ़ाए ठीक उसी तरह से हम आगे इनको घटा देंगे। तो पहले हमें सिर्फ ये छः फंदे कम करने हैं जो कि हमने इधर बढ़ाए हैं। तो अब दो बार तो मैंने कम कर दिए हैं, चार बार और कम करके फिर आपको आगे दिखाती हूँ कि आगे हमें कैसे बुनना है। तो ये देखिए फ्रेंड्स, जो छह फंदे हमने इस साइड पर बढ़ाए थे वही छह फंदे हमने यहाँ से घटा दिए हैं। अब सत्ताईस फंदे इस पार्ट के हैं और सत्ताईस फंदे इस पार्ट के हैं। ये जो हमारी केबल है ये इसी तरह से बनती जाएगी। यहाँ से लेकर यहाँ तक हमारी ये तेरह केबल कंप्लीट हो गई हैं। अब चौदहवीं केबल की स्टार्टिंग हो गई है और इसकी पहली सिलाई हमने यहाँ तक बुन ली है। अब हम इसमें दोनों तरफ से फंदे घटाना शुरू करेंगे और ये जो बीच में हम जाली बना रहे हैं इसको हम ऐसे ही कंटिन्यू करेंगे। और फंदे घटाते हुए देखिए यहाँ से जब हमने इस जाली को डालना शुरू किया तो यहाँ पर हमारे 41 फंदे थे।
तो इनको घटाते हुए हमें 41 ही करना है। इस टाइम यहाँ पर मेरे पास 95 फंदे हैं, क्योंकि देखिए 20 फंदे इधर हैं, 20 फंदे इधर हैं, एक फंदे पर ये जाली है और 27 27 फंदे हमारे ये दोनों साइड के हैं। तो अब देखिए हमें इधर से भी फंदे घटाने हैं और इधर से भी घटाने हैं। तो यहाँ से हमारी ये चौदहवीं केबल की पहली सिलाई बन गई है। ये जो 27 फंदे हैं इसमें से मैंने 24 फंदे सीधे सीधे बुन लिए हैं। अब यहाँ पर देखिए एक, दो और ये जाली तीन, इन तीन फंदों को हम इस तरह से एक साथ लेंगे, हल्का सा लूज कर देंगे, आगे से सिलाई डाल लेंगे और तीन फंदे का एक फंदा बना देंगे। तीन का एक करने से यहाँ पर दो फंदे कम होते हैं। हमें जाली को कंटिन्यू रखना है तो धागा अपनी तरफ करेंगे और इस एक फंदे को हम ऐसे सीधा बना देंगे। तो अब हमारा सिर्फ यहाँ एक ही फंदा कम हुआ है, जाली से एक वापस बढ़ गया है। अब हमें इस साइड से भी फंदे घटाने हैं। अब तक तो हम सिर्फ जाली को कंटिन्यू कर रहे थे तो दो का एक कर रहे थे, तो एक फंदा कम होता था, एक जाली से बढ़ जाता था। लेकिन अब हमें इस साइड से फंदे घटाने हैं तो धागा अपनी तरफ करेंगे, इस फंदे को पलट देंगे और बैक साइड से तीन फंदे का यहाँ पर हम एक फंदा बनाएंगे। ये देखिए जब हमने तीन का एक किया तो दो फंदे कम हुए, तो एक जाली से वापस बढ़ गया, तो यानी एक ही फंदा इधर से कम हुआ है और एक ही इधर से। अब 26 फंदे इस पार्ट में बच गए हैं और 26 फंदे इस पार्ट के बच गए हैं। अब हम अपने डिजाइन के हिसाब से जो जैसे फंदे हैं उसी हिसाब से बुन देंगे। उल्टी साइड की सभी सिलाइयाँ इसकी उल्टी ही बनेंगी, तो मैं इन सिलाइयों को अब बुन लेती हूँ। तो ये देखिए फ्रेंड्स, उल्टी साइड से सिलाई को बुनने के बाद हम आ गए इसकी सीधी साइड पर। तो सीधी साइड पर हमें हर बार ऐसे ही करना है। ये छः फंदे उल्टे, एक फंदा स्लिप करेंगे, फिर दो उल्टे, फिर ये जो हमारी केबल है इसकी देखिए यहाँ पर ये हमारी तीसरी सिलाई है, तो इन फंदों को हमने सीधा बुना है, फिर दो उल्टे हैं, पांचवी सिलाई पर फंदे ट्विस्ट होते हैं, एक फंदा ये हमने स्लिप किया, फिर दो उल्टे, फिर ये जो हमने जाली से बीच में फंदे बढ़ाए थे ये देखिए इनको हमने सीधा बुन लिया है। ये जो इसका बिल्कुल ठीक बीच का फंदा है जिसके दोनों साइड हम जाली डाल रहे हैं, इसके इधर तीन फंदे रहने तक बाकी के फंदों को हर सीधी सिलाई पर हम बनाएंगे। और जब ये तीन फंदे आपके बच जाएंगे, देखिए एक, दो और ये जाली वाला तीन, ये आपने हर सीधी सिलाई पर ऐसे ही करना है, तो इसे ध्यान से देख लीजिए। इन तीनों को ऐसे आपने लूज करना है, आगे से सिलाई डाल के इन तीन का एक कर देंगे। तो देखिए तीन का एक करने से दो फंदे कम होते हैं। अब धागा अपनी तरफ करेंगे और इस फंदे को हम सीधा बना देंगे, तो जाली से एक फंदा वापस बढ़ गया।
यानी हमने जो दो घटाए थे उसमें से एक बढ़ा दिया तो यहाँ पर हमारा एक ही फंदा कम हुआ है। अब यहाँ पर हमारे ये इस फंदे से इधर के और यहाँ तक 25 फंदे होते हैं। अब हमें इधर से भी फंदे घटाने हैं तो धागा अपनी तरफ़ ले आइए, इस जाली वाले फंदे को ऐसे पलट दीजिए, एक, दो और ये तीन। हर बार आपने ऐसे ही यहाँ से फंदे को पलटना है, धागा अपनी तरफ़ करके बैक साइड से तीन फंदे का एक फंदा कर देना है। तो देखिए एक जाली से बढ़ाया, तीन का एक करके दो फंदे कम किए, तो यानी यहाँ से हमारा एक ही फंदा अब कम हुआ है। आगे हमारे जो फंदे जिस हिसाब से हैं वैसे ही बुन लेंगे। उल्टी तरफ़ से इसकी सारी सिलाइयाँ उल्टी बनती जाएँगी। अब आपने हर सीधी सिलाई पर यहाँ पर ऐसे ही फंदे घटाते जाना है। ये केवल हमारी ऐसे ही राउंड में बनती जाएगी। घटाते घटाते लास्ट में आपके 41 फंदे बच जाएँगे। तो 41 फंदे रहने तक अब ऐसे ही मैं इसकी घटाई कर लेती हूँ। फिर यहाँ पर भी जैसे हमने फंदे बढ़ाए थे ठीक वैसे ही आगे हमें घटाने हैं। तो एक बार मैंने जो स्टार्टिंग यहाँ से जाली डिजाइन की 41 फंदे से की है, घटाते हुए 41 फंदे रहने तक इसको बुन लेती हूँ, फिर आगे आपको दिखाती हूँ। तो ये देखिए फ्रेंड्स, दोनों साइड से फंदे कम करते हुए इसे मैंने यहाँ तक बना लिया है। अभी यहाँ पर दो फंदे कम करने हैं और इधर के ये दो फंदे कम करने हैं, तो फिर हमारे पास 41 फंदे बच जाएँगे। अब इन फंदों को आप कैसे कम करेंगी, ये देखिए। पहले तो ये जो हमारे जो डिजाइन के फंदे हैं इनको बुन लेते हैं, जैसे कि मैंने आपको बुनना बताया हुआ है। तो इसे मैं यहाँ तक बना लेती हूँ। तो ये देखिए फ्रेंड्स, यहाँ तक के फंदों को मैंने बना लिया है। ये इधर हमारे 20 फंदे हैं। अब देखिए ये वाले हमारे दो जो फंदे हैं, इन दोनों में आगे की साइड से सिलाई डाल लेंगे और दो का एक फंदा बना देंगे। अब हम यहाँ पर जाली नहीं डालेंगे, क्योंकि जाली डाल देंगे तो वापस से हमारे फिर से यहाँ पर दो फंदे हो जाएँगे। तो हम क्या करेंगे, ये जो बीच का सेंटर का फंदा है इसको हम ऐसे ही बुन लेंगे। तो अब एक फंदा है जो कि हमें यहाँ पर कम करना है। यहाँ से भी हम जाली नहीं डालेंगे, धागा पीछे ही रखेंगे और ये जो जाली वाला फंदा है बैक साइड से सिलाई डाल लेंगे और यहाँ दो का एक कर देंगे। तो ये देख लीजिए, ये जो बीच का फंदा है जिसके हम दोनों साइड जाली बना रहे थे, अब एक एक फंदा बच गया है जो हमें कम करना है, जो नेक्स्ट सिलाई पर कम हो जाएगा। आगे जो हमारे डिजाइन के हिसाब से जैसे फंदे हैं उनको हम बुन लेंगे। उल्टी साइड से सभी फंदों को उल्टा उल्टा बना लेना है। तो ये देखिए उल्टी साइड से मैंने सिलाई को बुन लिया है और ये जो हम यहाँ पर केबल बना रहे हैं, अब इसकी ये पांचवी सिलाई है जिस पर हमें इस केबल को ट्विस्ट करना है।
तो आप यहाँ तक के फंदों को बना लीजिए। मैं भी इन फंदों को बुन लेती हूँ। यहाँ पर हमारी ये जो केबल है, लास्ट केबल है और ये पांचवी सिलाई पर अब मैं इसे ट्विस्ट करूँगी। तो ये देखिए, यहाँ पर मैंने अपनी केबल को पूरा कर लिया है और ये दो उल्टे फंदे, ये एक स्लिप किया और यहाँ पर हमारे जो दो उल्टे हैं, इसमें से मैंने एक उल्टे फंदे को बुन लिया है, ये उल्टा और ये इस फली के इधर जो एक फंदा बच गया है, इसके साथ में लेकर हम दो फंदे का एक कर देंगे। तो ये देखिए, अब ये इधर हमारे सिर्फ बीस फंदे बच गए हैं और ये इक्कीसवां फंदा ये बीच का है जिस पर हमने जाली डाली थी, तो इसको मैंने सीधा बना दिया। अब धागा अपनी तरफ करेंगे, एक फंदा ये और एक ये उल्टा, इन दोनों का यहाँ पर एक फंदा बना देंगे। अब आगे हम अपने डिजाइन के हिसाब से इस सिलाई को पूरा कर देंगे, क्योंकि यहाँ पर केबल को बुनना है। फिर उल्टी साइड से सिलाई हम पूरी उल्टी बुन देंगे। तो इस सिलाई में हमारे ये 41 ही फंदे बच गए हैं, जितने कि हमारे यहाँ पर ये केबल स्टार्ट करने से पहले थे। तो मैं इस सिलाई को बुन लेती हूँ और उल्टी साइड से भी पूरा कर देती हूँ। तो ये देखिए फ्रेंड्स, उल्टी साइड से भी मैंने सिलाई को बुन लिया है। यहाँ पर हमारी केबल का एंड हो गया है। जैसे यहाँ से स्टार्टिंग हुई थी, यहाँ पर इसका एंड हो गया है। 41 फंदे हैं। अब इन फंदों को हम इसी तरीके से घटाएंगे जिस तरीके से हमने ये 12 से 41 फंदे किए थे। तो ये देखिए, दो फंदे हम यहाँ पर बुन लेंगे, एक और ये दो। अब लास्ट में एक फंदा रहने तक बाकी के सभी फंदों को हम दो का एक, दो का एक करके बना देंगे। तो ये देख लीजिए, दो फंदे एक साथ लीजिए और दो का एक कर दीजिए। स्टार्टिंग में आपने दो नॉर्मल बुन लेने हैं, फिर दो का एक, दो का एक करते जाना है लास्ट में एक फंदा रहने तक। तो ये देख लीजिए, यहाँ तक हमने दो का एक कर लिया, लास्ट का एक फंदा उल्टा बुन दिया। अब हमारे पास ये 22 फंदे बच गए हैं। उल्टी साइड से इन 22 फंदों को हम उल्टा बुन लेंगे। तो इसी तरह से आप भी इनको बना लीजिए। उल्टी साइड से सिलाई को उल्टा बुनने के बाद अब आ जाइए सीधी साइड पर। अब सीधी साइड पर हम फिर से फंदे घटाएंगे। तो देखिए, एक फंदे को हम यहाँ पर इस तरह से बना लेंगे और लास्ट का एक फंदा रहने तक बाकी के सभी फंदों को हम दो का एक, दो का एक करके बना देंगे। तो हमारे पास ओनली बारह फंदे बच जाएंगे। फिर उल्टी साइड से उन बारह फंदों को आप उल्टा बना दीजिए। तो इस तरह से जितने फंदे हमने बढ़ाए, जिस तरीके से बढ़ाए थे, ठीक उसी तरीके से हमने घटाए हैं। बारह फंदे की हमने पट्टी बनाई है, जो कि अब बारह फंदे को हम दोनों तरफ से उल्टा उल्टा बुनकर पट्टी की लेंथ को कंप्लीट करेंगे।
तो ये देख लीजिए, दो, चार, छः, आठ, दस और ये बारह। अब दोनों साइड से इनको उल्टा बुनते जाइए और जितनी लेंथ आपने इस साइड की पट्टी की बनाई है उतनी ही बुन लीजिए। तो अब मैं पट्टी की लेंथ कंप्लीट कर लेती हूँ, फिर मैं आपको इसकी फाइनल लुक दिखाऊँगी कि ये कैसा बना है। तो ये देखिए फ्रेंड्स, बहुत ही सुंदर लेडीज स्कार्फ बनके तैयार हो गया है। बहुत ही सुंदर इसकी लुक आई है और फिटिंग भी पहनने पर इसकी बहुत ही अच्छी आती है। ये देखिए बैक साइड और फ्रंट साइड इस तरह से हमारी ये केबल आएगी। पूरे में हमने जाली डाली है, दोनों साइड से बिल्कुल एक जैसा हमारा ये स्कार्फ बनके तैयार हुआ है। और इस स्कार्फ को बनाने में सिर्फ 80 ग्राम ऊन लगी है। तो फ्रेंड्स, अगर आपको ये स्कार्फ पसंद आई हो, मेरा बताने का तरीका पसंद आया हो, तो प्लीज़ आप इस वीडियो को लाइक कीजिए, अपने सभी फ्रेंड्स ग्रुप में इसे शेयर कीजिए। चैनल पर नए हैं, सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कीजिए ताकि आने वाले सभी वीडियोज़ के नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सकें और आप मेरे चैनल के सारे वीडियो सबसे पहले देख सकें। Thank you.